हेलो एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel. आप सबने भी देखा होगा कि यूट्यूब पर जो है KVs vacancy जो है निकलने वाली है, इसके लिए खूब चर्चे हो रहे हैं। तो हम जान लेते हैं कि KVs vacancy मतलब KVs क्या है और KVs में किस चीज़ की वैकेंसी निकलने वाली है और उसका क्या कुछ syllabus या एग्ज़ाम पैटर्न रहता है। तो KVs क्या है, केंद्रीय विद्यालय संगठन है, जिसमें हर साल या हर दो तीन साल में वैकेंसीज निकलती है टीचर्स के लिए। उसकी जो एक्सपेक्टेड डेट बता रहे हैं, उसकी वैकेंसी निकलने वाली है एक डेढ़ मंथ में। तो हम देखते हैं उसका syllabus क्या होता है। देखिए KVs में जो वैकेंसी निकलती है पीजीटी पोस्ट के लिए भी निकलती है, tgt पोस्ट के लिए भी निकलती है और पीआरटी पोस्ट के लिए भी निकलती है टीचर की वैकेंसीज। पीजीटी में क्या होता है कि पोस्ट ग्रेजुएटेड टीचर होते हैं और tgt के लिए ट्रेन ग्रेजुएट टीचर्स और पीआरटी के लिए प्राइमरी वाले होते हैं। तो पीजीटी के लिए आपको एमएससी प्लस बीएड करना होता है, tgt के लिए आपको ग्रेजुएशन प्लस बीएड करना होता है और पीआरटी के लिए आपको कोई डिप्लोमा या फिर जेबीटी वगैरह करनी होती है। तो उसमें एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है, देखिए पीजीटी में क्या होता है कि जो पेपर फर्स्ट होता है वो कॉमन होता है सब में, pgt, tgt और पीआरटी तीनों में। पीए पेपर वन में क्या होता है, हिंदी होती है और इंग्लिश होती है और दोनों दस दस मार्क्स की आते हैं। pgt, tgt, पीआरटी तीनों में ही ये दस दस मार्क्स के आते हैं। उसके बाद जो पेपर टू होता है उसमें क्या होती है, जीके और जो करंट अफेयर होती है वो दस मार्क्स की आती है पीजीटी में, tgt में भी दस, tgt में आती है चालीस मार्क्स की और पीआरटी में आती है दस मार्क्स की। तो tgt में आप देखोगे कि जो जनरल अवेयरनेस या जीके का जो करंट अफेयर का जो पोर्शन है वो चालीस मार्क्स का आता है, हाई वेटेज रखता है। तो इसके लिए आपको प्रिपेयर करना, अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ेगा। उसके बाद आती है रीजनिंग। पोस्ट ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के लिए जो रीजनिंग आती है वो दस मार्क्स की आती है, tgt में चालीस मार्क्स की आती है और पीआरटी में दस मार्क्स की आती है। उसके बाद आती है कंप्यूटर। कंप्यूटर जो दस मार्क्स का है पीजीटी में भी और tgt में भी और पीआरटी में भी। उसके बाद आती है पेडागोजी। पेडागोजी जो है पीजीटी में ट्वेंटी मार्क्स की है और tgt में चालीस मार्क्स की है और पीआरटी में ट्वेंटी मार्क्स की है। उसके बाद आता है सब्जेक्ट कंसर्न। सब्जेक्ट कंसर्न मतलब आप किस चीज़ के टीचर बनने जा रहे हो, आप बच्चों को क्या पढ़ाओगे। जैसे अगर आप मैथ्स पढ़ाओगे, फिजिक्स पढ़ाओगे, सोशल साइंस पढ़ाओगे, इकोनॉमिक्स पढ़ाओगे, जियोग्राफी पढ़ाओगे, आपका कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है। तो पीजीटी में जो है वो एट्टी मार्क्स का होता है, मतलब एट्टी मार्क्स का आपका सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन आएँगे। अगर आप इकोनॉमिक्स पढ़ाने वाले हो तो आपको एट्टी नंबर के जो क्वेश्चन आएँगे वो इकोनॉमिक्स से आएँगे। अगर आप फिजिक्स पढ़ाने वाले हो तो एट्टी नंबर का फिजिक्स आएगा। अगर आप सोशल साइंस पढ़ाने वाले हो तो एट्टी नंबर का सोशल साइंस का आएगा। इसी तरह tgt में जो होता है सब्जेक्ट कंसर्न्स कुछ भी नहीं होता है। इसमें जो आते हैं वो सिर्फ Hindi, English, GK, reasoning, computer और पेडागोजी आते हैं। उसके बाद पीआरटी में भी अस्सी नंबर का सब्जेक्ट कंसर्न होता है। तो जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वो वन फिफ्टी होते हैं तीनों में ही और टोटल मार्क्स भी वन फिफ्टी होते हैं। इस पेपर में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है कि ये जो रिटन एग्जामिनेशन होता है ये ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है। अब तक तो ऑफलाइन होता हुआ है, 2019 में लास्ट कंडक्ट किया गया था। और उसके बाद ये एग्ज़ाम कंडक्ट करने के बाद मेरिट लिस्ट लगती है, उसके बाद इंटरव्यू होता है। तो जो रिटर्न और इंटरव्यू का जो रेशियो होता है वो 85 रेशियो 15 रेशियो होता है।
कि मतलब 85 परसेंट जो है वो आपके रिटर्न मार्क्स से लिए जाएँगे और 15 परसेंट लिए जाएँगे आपके इंटरव्यू वाले मार्क्स से। टोटल क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए 150 टोटल मार्क्स 150 है। टाइम हमारे पास दो घंटा तीस मिनट रहेगा मतलब 150 मिनट ही हमारे पास टाइम रहेगा। नो नेगेटिव मार्किंग मतलब टाइम भी काफ़ी है और नो नेगेटिव मार्किंग भी है। तो मैं अच्छे से हाई स्कोर करना पड़ेगा क्योंकि सब बच्चे हाई स्कोर करेंगे तो मेरिट भी हाई जाएगी। उसके बाद आती है एज जो एज होती है पीआरटी और टीजीटी के लिए थर्टी होती है, लेकिन फीमेल्स को रिलैक्सेशन होती है फाइव एज वो थर्टी फाइव एज तक अप्लाई कर सकते हैं, पाँच साल की उन्हें रिलैक्सेशन मिलती है। अब हमारे पास जो सब्जेक्ट कौन सा इसमें तो आ गया कि पीजीटी में जिस सब्जेक्ट का हमें टीचर बनना है उसका पूछा जाएगा, लेकिन पीआरटी में सब्जेक्ट कौन सा में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं? तो जो पीआरटी का जो सब्जेक्ट कौन सा होता है उसमें एटी मार्क्स का सब्जेक्ट आता है, उसमें कौन क्या क्या पूछा जाता है? Hindi, English, math, science, EVS and geography. Hindi, English ऊपर भी दस दस मार्क्स की पूछी हुई है, लेकिन यहाँ पे भी पूछी जाती है। तो हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस और ईवीएस। तो ज्योग्राफी ज्योग्राफी हमें कहाँ से पढ़नी चाहिए? इसके लिए एनसीईआरटी जो है बेस्ट होती है KVS के लिए, डी ट्रिपल एस बी के लिए। या किसी भी आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो जो एनसीईआरटी का ऑथेंटिक सोर्स ऑफ बुक माना जाता है हमारे पास। तो जियोग्राफी पढ़ने के लिए हमें सिक्स टू एट तक की एनसीईआरटी कवर करनी है। साइंस के लिए सिक्स टू टेन तक कवर करनी है और मैथ के लिए सिक्स टू टेन तक एनसीईआरटी कवर करनी होती है। उसके बाद जो इंटरव्यू होता है वो सिक्सटी मार्क्स का होता है, जो ऊपर बता दिया मैंने कि जो रेशो होता है eighty five ratio fifteen ratio होता है। उसके बाद हमारे पास आता है what to study. सबसे पहले तो हमें हाई स्कोर टारगेट करना पड़ेगा। टारगेट 135 प्लस करेंगे तब हमारे कुछ नंबर जो है 110 120 के आसपास आएँगे। उसके बाद हमें एम सी क्यूज़ इतने करने हैं कि अगर एक क्वेश्चन के लिए सौ या डेढ़ सौ एम सी क्यूज़ करने हैं। उसके बाद टाइम जो है हमारे पास चार से पाँच महीने है, सात से आठ महीने की हमें तैयारी अच्छे से करनी है। जैसे मैंने बताया जो वैकेंसी एक्सपेक्टेड कब है, एक मंथ में आ सकती है, तो एग्ज़ाम जो दिसंबर या जनवरी तक हो सकता है। अभी हमारे पास पाँच छः महीने हैं, हम अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। उसके बाद हमें कभी ये फोकस नहीं करना कि हमें एग्ज़ाम पे फोकस करें कि हम KVS की तैयारी करें। देखो KVS की करो, यूपी टेट की करो, सुपर टेट की करो, सब्जेक्ट सेम ही रहना होता है। तो हमें सब्जेक्ट पे फोकस करना है, सब्जेक्ट पे हमें अपनी पकड़ बनानी है। इंक्रीज जो है हमारा हमारा टाइम जो धीरे धीरे, अगर हम आज से शुरू कर रहे हैं तो हम एक घंटा पढ़ेंगे, दो घंटा पढ़ेंगे, धीरे धीरे हमें अपना टाइम इंक्रीज़ करना है, स्टडी को ज़्यादा टाइम देना है। और what to do in the next, अगर हमें कल क्या करना है उसको हम आज ही डिसाइड करके सोना है, तो ताकि हमारा जो सेव, जो एनर्जी और टाइम हो वो सेव हो। अब जो पीआरटी में मैथमेटिक्स के जो बीस क्वेश्चंस आते हैं उसके लिए हम कहाँ से अपना वो करें। अगर आपका बेस स्ट्रॉन्ग नहीं है, अगर आप मैथ्स नहीं पढ़े हो अच्छे से मैथ्स, तो अपना पहले एनसीईआरटी से बेस स्ट्रॉन्ग करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करें और सी टेट के या डी ट्रिपल एस बी के या किसी भी पेपर के। उसके बाद एनसीईआरटी करें सिक्स टू टेंथ, वो मोर देन इनफ हो गया आपकी KVS के लिए। साइंस की पीआरटी के लिए क्या करें कि बीस क्वेश्चन आएँगे अप्रॉक्स, बीस नंबर का जो क्वेश्चन आएगा वो आएगा, तो six to eighth NCERT कर ले। अगर और भी अच्छा एक दो क्वेश्चंस की अगर आपको नहीं छोड़ने तो एट्थ टू टेंथ भी कर लें। उसके बाद टेट एग्ज़ाम, आप आपने किसी भी एरिया का टेट दिया हो किसी भी स्टेट का तो वो करें, सी टेट दें।
लखमीर सिंह बुक को फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद आता है कि KVs इंटरव्यू में, उससे पहले हम चलो डिस्कस कर लेते हैं कि ईवीएस जो पीआरटी है बीस नंबर की जो ज्योग्राफी है वो हमने बता दी कि एनसीईआरटी से करनी है। कंप्यूटर दस मार्क्स का आता है, किसी भी कंप्यूटर की जो बुक है उसे आप प्रिपेयर कर लीजिए। करंट अफेयर जो है कम से कम कम से कम तीन महीने की और ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने की पढ़ के जाइए, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज में हमें फोकस करना है वोकैब पर। थ्योरी के लिए कोई भी एसएससी बुक्स को फॉलो कर सकते हैं। टीचिंग मेथडोलॉजी हमने जो सीटेट में अपने प्रिपेयर करी थी वो रिवाइज़ करनी है। उसके बाद प्रीवियस ईयर डिस्कस करने हैं डी ट्रिपल एस बी के और सी टेट के। करंट अफेयर्स के लिए या फिर जनरल अवेयरनेस के लिए भी आपको प्रीवियस ईयर करने चाहिए डी ट्रिपल एस बी के। अगर आप डी ट्रिपल एस बी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखना चाहते हो तो इसी चैनल पर, kishu Yadav चैनल पर D triple S B P Y Q से एक प्लेलिस्ट बनी, उसमें जाकर आप डी ट्रिपल एस बी में आए हुए सारे क्वेश्चन देख सकते हैं। उसके बाद आता है कि इंग्लिश को अपना स्ट्रॉन्ग बनाइए, वोकैब पे काम करिए, इंग्लिश ज़्यादा से ज़्यादा टीवी शो देखिए, फिर सेंटेंस देखिए। उसके बाद आता है हिंदी लैंग्वेज। हिंदी लैंग्वेज के लिए क्या करना पड़ता है कि ग्रामर, कोई भी अच्छी सी ग्रामर की बुक ले लीजिए। उसके बाद वोकैब पे काम करना है, कॉम्प्रिहेंशन, फिर टीचिंग मेथड। और डी ट्रिपल एस बी के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो लगाइए, ठीक है। उसके बाद आता है कि KVs इंटरव्यू में सिक्सटी मार्क्स में क्या करना होता है, अपनी पर्सनैलिटी डेवलप करनी है, कम्युनिकेशन स्किल डेवलप करनी है, टीचिंग के डेमो देने हैं, मिरर के आगे खड़े होकर किसी क्लास के बच्चों को पढ़ाकर टीच समवन। उसके बाद आता है आपकी अपनी सब्जेक्ट नॉलेज पर पकड़ बनाइए, टीचिंग स्किल इंप्रूव करिए। और हमें अवॉइड क्या करनी चाहिए, to avoid the things over और अंडर ड्रेस, ना ही ज़्यादा तैयार होके जाना है इंटरव्यू के लिए, ना ही ज़्यादा, ना ही कम तैयार होके जाना है। उसके बाद होता है कि under estimate N C R T book, कभी भी N C R T book under under estimate मत कीजिए। एन सी आर टी की जो लैंग्वेज होती है वो बड़ी ईजी होती है और सिंपल फॉर्म में लिखी जाती है, तो हमें लगता है कि ये ईजी, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि इंपॉर्टेंट होती है। और एन सी आर टी से ही नाइन्टी परसेंट जो पेपर है वो कवर होता है। आज की वीडियो में इतना ही, थैंक यू.